Hello friends, welcome to my Study Fit channel. दोस्तों, previous year question paper के सीरीज में ये सीरीज नंबर चौदह है। दोस्तों, प्रत्येक टॉपिक से पूछे गए प्रीवियस ईयर में सभी क्वेश्चंस को कलेक्ट करके आपके समक्ष प्रस्तुत किया जा रहा है, जिससे आपको एक बेहतरीन क्वेश्चन का सीरीज मिल सके और आप अच्छे से प्रैक्टिस कर सके। दोस्तों, इसमें TGT, PGT, KVS, NVS, LT सभी के क्वेश्चन समाहित हैं प्रीवियस ईयर के। एंड दोस्तों, यदि आप सिलेबस के अकॉर्डिंग सभी वीडियोज देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल पे Playlist में जाकर के सभी सब्जेक्ट वाइज सिलेबस को देख सकते हैं, चाहे वो KVS, NVS, TGT, PGT, LT किसी का भी हो। तो दोस्तों, पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जब भी मैं नया वीडियो अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के सीरीज की। पहला क्वेश्चन है दोस्तों कि स्टार्च का अच्छा स्रोत है, तो इसमें सही ऑप्शन है स्टार्च का अच्छा स्रोत कौन सा है? गेहूं। गेहूं स्टार्च का सबसे अच्छा स्रोत होता है दोस्तों। यह जटिल कार्बोहाइड्रेट में आता है स्टार्च। यह ग्लूकोज अणु का बहुलक होता है। इनमें चीनी के कई किस्म के अणु रासायनिक तौर पर मिले होते हैं। इसमें रोटी, अनाज, गेहूं, बाजरा, चावल, स्टार्च वाली सब्जियों व सभी दालों, चना, मूंग, राजमा आदि में स्टार्च पाया जाता है। इसका बुनियादी कार्य शरीर की खास तौर पर दिमाग की तंतु प्रणाली को ऊर्जा या ताकत प्रदान करना होता है। लेकिन यहाँ पे क्वेश्चन क्या है कि सबसे अच्छा स्रोत, स्टार्च का अच्छा स्रोत है गेहूं, सबसे अच्छा स्रोत होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाचन तंत्र से संबंधित कौन सा अंग है? हृदय, मस्तिष्क, फेफड़े, आंत। कौन सा अंग है? तो आंत जो है हमारे पाचन तंत्र से संबंधित है। और दोस्तों, भोजन के पाचन कहाँ से प्रारंभ होता है? तो इसको आप याद रखिएगा, मुख से ही हमारा भोजन का पाचन आरंभ हो जाता है। और भोजन का पूर्ण पाचन कहाँ पे होता है? तो छोटी आंत में होता है। और छोटी आंत के तीन भाग होते हैं दोस्तों, डेडुनम, जेजुनम और इलियम। सबसे बड़ा भाग इलियम होता है और इलियम से ही हमारे पोषक तत्व अवशोषित होकर के रक्त कोशिकाओं द्वारा हमारे संपूर्ण शरीर में पहुंचाया जाता है। अवशोषण होता है इलियम द्वारा। इलियम में जो बिलाई होते हैं छोटे छोटे। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, जॉन्डिस रोग में निम्न में से कौन सर्वाधिक लाभकारी होता है? जॉन्डिस रोग यानी पीलिया रोग में, जिसे हेपेटाइटिस भी बोला जाता है, तो इस रोग में सबसे सर्वाधिक लाभकारी कौन सा होता है? गन्ना। गन्ना आपके लिए सबसे लाभकारी होता है। और जॉन्डिस यानी पीलिया रोग में कौन अंग प्रभावित होता है दोस्तों? वेरी इंपॉर्टेंट है, यकृत। हमारा यकृत प्रभावित हो जाता है। पीलिया होता कैसे है कि कभी-कभी यकृत में विकृति आ जाने के चलते बहुत असामान्य रूप से आरबीसी का विघटन होने लगता है, जिससे आरबीसी का असामान्य रूप से विघटन होने से बहुत अधिक मात्रा में बिलीरुबिन का निर्माण होने लगता है और बहुत अधिक मात्रा में बिलीरुबिन का निर्माण होने से बिलीरुबिन जो होता है रंग उसका पीला होता है और इससे पित्तरस का ज़्यादा निर्माण होने लगता है और पित्तरस जो हो या खून में यानी रक्त में मिल जाता है और जिससे हमारा पूरा शरीर पीला दिखता है और इससे हमारा उपापचय दर और सभी क्रियाएं बाधित होती हैं। तो यही आपका पीलिया होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, टायलिन नामक एंजाइम किसमें पाया जाता है? जैसा कि दोस्तों आप सबको पता होगा, टायलिन नामक एंजाइम जो है लार में पाया जाता है। हमारी लार ग्रंथियों से टायलिन निकलता है। हमारी लार ग्रंथियां दोस्तों कौन कौन सी होती हैं कि हमारी लार ग्रंथियों में तीन जोड़ी लार ग्रंथियां निकलती हैं, तीन एक तरफ तीन दूसरे तरफ, यानी कुल छह लार ग्रंथियां होती हैं। और जोड़ों में पूछेगा तो तीन जोड़ी होगा। दोस्तों तीन जोड़ी लार ग्रंथियां कौन कौन सी होती हैं? एक पैरोटिड ग्लैंड, दूसरा सब मैंडिबुलर ग्लैंड एंड तीसरा सबलिंगुअल ग्लैंड। पैरोटिड ग्लैंड दोनों कान के पास स्थित होता है और सबलिंगुअल सब मैंडिबुलर जो होता है वो निचले जबड़े के पास एंड सबलिंगुअल जिह्वा मूल के पास होता है। सबसे बड़ा लार ग्रंथि कौन होता है दोस्तों? पैरोटिड ग्रंथि होता है। तो लार ग्रंथि से दो एंजाइम निकलते हैं दोस्तों, टायलिन एंड लाइसोजाइम। टायलिन जो होता है वो कार्बोहाइड्रेट का पाचन करता है, यानी कार्बोहाइड्रेट को स्टार्च को माल्टोज में बदलता है। एंड लाइसोजाइम क्या करता है कि भोज्य पदार्थों के साथ जो आए हुए हानिकारक जीवाणु होते हैं उन जीवाणुओं को मारने का काम करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि स्टीएप्सिन या लाइपेज वसा को ग्लिसरीन के रूप में कहां पर परिवर्तित किया जाता है? तो स्टीएप्सिन या लाइपेज वसा को ग्लिसरीन के रूप में कहां पे परिवर्तित करता है दोस्तों? इसका सही आंसर होगा छोटी आंत। जैसा कि दोस्तों स्टीएप्सिन या लाइपेज जो होता है, यह एंजाइम जो होता है वो अग्नाशय यानी पैंक्रियाज से स्रावित होता है। स्रावित होने को पूछेगा तो पैंक्रियाज सही होगा। एंड कहाँ पे ग्लिसरीन के रूप में वसा को परिवर्तित करता है तो वो छोटी आंत के जो पहला भाग होता है, छोटी आंत के तीन भाग होते हैं, डेडुनम, जेजुनम और इलियम। तो छो-, छोटी आंत के डेडुनम में जहाँ पे आमाशय यानी स्टोमक से छोटी आंत मिली रहती है, वहीं पे आपकी यकृत से पित्त नली जुड़ी होती है और अग्नाशय की नली जुड़ी होती है। तो अग्नाशय से जितने भी एंजाइम्स निकलते हैं, अग्नाशय से निकलने वाले एंजाइम कौन कौन से होते हैं? एमाइलेज, लाइपेज, ट्रिप्सिन। ये आकर के जेडुनम में छोटी आंत के पहले भाग से मिलती है। एंड जो पित्त, यकृत से पित्त नली जुड़ी होती है वो भी यहाँ पे जुड़ती है। ये सभी यहाँ पे परिवर्तित होकर के छोटी आंत में जाता है। तो दोस्तों अग्नाशय में तीन एंजाइम्स निकलते हैं, कौन कौन से? एमाइलेज, लाइपेज, ट्रिप्सिन। एमाइलेज क्या करता है कि कार्बोहाइड्रेट को स्टार्च में बदल देता है, ग्लूकोज में बदलता है। एंड लाइपेज क्या करता है, वसा को ग्लिसरीन में बदलता है या फैटी एसिड में बदलता है। और जो ट्रिप्सिन होता है वो प्रोटीन को अमीनो एसिड में बदलता है। तो ये सभी प्रक्रियाएं कहाँ पे होती हैं? छोटी आंत में आकर के, छोटी आंत के पहले भाग डेडोनम में आकर के बदलता है। ये आप विशेष रूप में ध्यान में रखिएगा। और यकृत से जो पित्त, पित्त रस आता है वो भी वसा को फैटी एसिड या ग्लिसरॉल में बदलता है। वो क्या करता है, हमारे आमाशय में, यानी आमाशय में एचसीएल होता है, ट्रिप्सिन होता है, रेनिन होता है, गैस्ट्रिक लाइपेज होता है। तो आमाशय में जो भोजन होता है दोस्तों वो बहुत ही अम्लीय होता है। तो हमारा जो वसा हो, जो पित्तरस होता है वो तो वसा का पाचन करता है, बट वहां से आमाशय से आए हुए बहुत सारा अम्लीय भोजन को क्षारीय में परिवर्तित करता है, ये भी कार्य करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि आमाशय यानी स्टमक, जिसे पेट भी कहते हैं, से ने, से निम्नलिखित में से कौन सा आमाशयी रस स्रावित होता है? इसमें आपको छांटना है कौन सा, एचसीएल है कि पेप्सिन है कि ट्रिप्सिन है कि मैग्नीशिया इंडिका है। जैसा कि दोस्तों आमाशय से के जठर रस से एचसीएल निकलता है और पेप्सिन, रेनिन, गैस्ट्रिक लाइपेज, ये चार चीजें निकलती हैं। जो एचसीएल होता है वो बहुत ही जहरीला, बहुत ही गर्म होता है और इसको, इसका फुल फॉर्म होता है हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। ये भोजन को अम्लिक बना देता है, भोजन के साथ जितने भी जीवाणु आते हैं उन सबको नष्ट कर देता है। और इसमें पेप्सिन होता है जो वो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल की सहायता से प्रोटीन को अधिक सूक्ष्म अणुओं पेप्टोन में बदल देता है। और जो रेनिन होता है वो दूध से बने पदार्थों को केसिन में बदल देता है। तो दोस्तों यहाँ पे आपका होगा अग्नाशय, आमाशय से निम्नलिखित में से कौन सा आमाशयी रस स्रावित होता है? तो इसमें ऑप्शन नंबर कौन सही होगा? एचसीएल एंड पेप्सिन, यानी एक और दो सही है। तो इसमें ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, कोष्ठबद्धता, कोष्ठबद्धता का कारण है।
तो इसका सही ऑप्शन होगा पानी की कम मात्रा लेना। पानी की कम मात्रा लेने से कोष्ठबद्धता का खतरा हो जाता है। इससे क्या होता है कि बड़ी आंत में कायम के पीछे खिसकने की दर कम हो जाती है, जिससे कब्ज रोग हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि मानवीय पाचन तंत्र में अपेंडिक्स का उपयोग होता है। क्या उपयोग होता है दोस्तों? अपेंडिक्स क्या होता है कि उदर के नीचे दाईं तरफ एक छोटे पाउच जैसा होता है, जहां छोटी आंत से बड़ी आंत दोनों मिलती हैं वहीं पे पूंछ की तरह होता है छोटा सा अपेंडिक्स। यह स्वास्थ्य के लिए लाभकारी जीवाणुओं का संरक्षण करता है तथा पाचन क्रिया में यह सहायक होता है। कभी-कभी यह इन्फ्लेमेड या संक्रमित हो जाता है। ऐसी अवस्था में अपेंडिक्स, अपेंडिसाइटिस इस अवस्था को बोलते हैं। अगर ऐसी हालत को सर्जरी या अन्य उपचार पद्धति से ठीक न किया जाए तो अपेंडिक्स फट सकता है, जिससे संक्रमण हो जाता है। तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन होगा आपका ऑप्शन नंबर ए कि यह पाचन क्रिया में सहायता प्रदान करता है। ये दोस्तों इस समय इसका प्रभाव खत्म होता जा रहा है अपेंडिक्स का। पहले जो सेलुलोज होता है उसका पाचन करने में सहायक होता था अपेंडिक्स। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि जब आप शराब पीते हैं तो उसका लगभग 10 से 15% भाग आपके निम्न भाग में अवशोषित होता है। किसमें अवशोषित होता है? जैसा कि दोस्तों जो हमारे शरीर में स्टोमच होता है, आमाशय होता है, उसमें औषधि और अल्कोहल का पाचन होता है, अवशोषण होता है। औषधियों और अल्कोहल का अवशोषण हमारे आमाशय में हो जाता है और भोजन का पूर्ण पाचन छोटी आंत में होता है। तो यहाँ पे क्या पूछा है कि जब शराब पीते हैं तो 10 से 15% आपके किस भाग में अवशोषित हो जाता है? तो इसका सही आंसर होगा पेट यानी स्टोमच यानी आमाशय। तो औषधियों और अल्कोहल का अवशोषण जो है आपका आमाशय या पेट में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, खिलाड़ियों को नमक अधिक लेना चाहिए, क्यों लेना चाहिए नमक अधिक? इसका सही ऑप्शन है क्योंकि पसीना निकलने की वजह से शरीर में नमक की मात्रा कम हो जाती है और शरीर में नमक की मात्रा अन्य लवणों की अपेक्षा अधिक होती है, इसलिए यह शरीर के प्रत्येक ऊतक में रहकर इनकी क्रियाओं को सुचारू बनाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इनमें से कैल्शियम की प्राप्ति का सबसे अच्छा साधन कौन सा है? तो इसका सही ऑप्शन है दूध। दूध में सबसे ज्यादा कैल्शियम पाया जाता है, सबसे अच्छा स्रोत होता है। और प्रति 100 ग्राम दूध में 12% राइबोफ्लेविन यानी कि विटामिन बी टू पाया जाता है, 18% साइनोकोबालामिन यानी कि विटामिन बी ट्वेल्व पाया जाता है और 11% तक कैल्शियम पाया जाता है। कैल्शियम की कमी के कारण उपापचयी क्रिया प्रभावित होती है। ग्लाइकोजन के भंडारण हेतु उत्तरदायी अंग है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ग्लाइकोजन के भंडारण हेतु उत्तरदायी अंग है। जैसा कि दोस्तों हमारा ग्लाइकोजन जो है, जो हम खाना खाते हैं, ग्लूकोज लेते हैं, कार्बोहाइड्रेट लेते हैं, वो हमारे शरीर में ग्लूकोज में कन्वर्ट होकर के ऊर्जा प्रदान करता है। जो अतिरिक्त ऊर्जा बच जाता है वो ग्लाइकोजन में कन्वर्ट होकर के हमारे लीवर में और मांसपेशियों में जमा होता है। तो इसमें चारों ऑप्शन में से सही आंसर होगा ग्लाइकोजन के भंडारण किसमें होते हैं, तो लीवर में। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि एक खिलाड़ी के यकृत में संचित ग्लाइकोजन की मात्रा होती है। तो यकृत में कितना ग्लाइकोजन संचित होता है खिलाड़ी के? सात, सत्तर से एक सौ ग्राम, सत्तर से सौ ग्राम तक ग्लाइकोजन यकृत में खिलाड़ी के संचित होता है। जबकि मनुष्य में सर्वाधिक ग्लाइकोजन कंकाल मांसपेशियों में लगभग 500 ग्राम में संचित होता है और यकृत में 70 से 100 ग्राम। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि पीलिया से कौन सा अंग प्रभावित होता है, जिसे जॉन्डिस या हेपेटाइटिस भी बोला जाता है। तो कि कौन सा अंग विकृत हो जाता है तो पीलिया होता है दोस्तों। तो इसका सही ऑप्शन होगा ऑप्शन नंबर डी, यकृत। पीलिया यानी जॉन्डिस एक घातक रोग है दोस्तों, इसमें यकृत यानी लीवर प्रभावित होता है। इस रोग में यकृत कोशिकाएं रुधिर से बिलिरुबिन को ग्रहण नहीं कर पाती हैं, रुधिर से बिलिरुबिन को ग्रहण नहीं कर पाती हैं, अतः पीला बिलिरुबिन रुधिर में ही रहकर पूरे शरीर में फैल जाता है और इससे त्वचा एवं नेत्र पीले पड़ जाते हैं। उपयुक्त उपचार के अभाव में रोगी की मृत्यु तक भी हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एंजाइम एमाइलेज कार्य करता है। दोस्तों को जैसा कि मैं इसको बता चुकी हूँ कि एमाइलेज हमारे अग्नाशय यानी किसमें, अग्नाशय में यानी पैंक्रियाज में तीन मुख्य रूप से एंजाइम निकलता है, एमाइलेज, लाइपेज, ट्रिप्सिन। एमाइलेज क्या करता है? कार्बोहाइड्रेट को ग्लूकोज में बदलता है। और लाइपेज क्या करता है? वसा को फैटी एसिड या ग्लिसरॉल में बदलता है। और ट्रिप्सिन क्या करता है? प्रोटीन को अमीनो एसिड में बदलता है या पॉलीपेप्टाइड में बदलता है। तो यहाँ पे क्या पूछा है कि एंजाइम एमाइलेज कार्य करता है, किस पे कार्य करता है? तो कार्बोहाइड्रेट्स पर कार्य करता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि पायसीकरण के पश्चात वसा का पाचन जिस एंजाइम द्वारा किया जाता है उसे क्या कहते हैं? पायसीकरण के पश्चात वसा का पाचन जिस एंजाइम द्वारा किया जाता है उसे हम क्या कहते हैं? इसका सही ऑप्शन है लाइपेज। भोजन को लिपिड्स या वसा के पाचन का मुख्य श्रेय होता है लाइपेज, जो हमारे अग्नाशय से निकलता है दोस्तों, जो भोजन की लगभग 90 से पंचानवे परसेंट लिपिड को यानी वसा को पचाने में सहायक होता है लाइपेज। शेष लिपिड्स बिना पचे मल के साथ बाहर निकल जाती है। इस पाचन में लाइपेज एंजाइम पित्त द्वारा इमल्सीकृत या पायसीकृत वसाओं को मोनोग्लिसराइड्स एवं वसी अम्लों में विखंडित करता है, अर्थात वसाओं का पाचन करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि वृद्धि को प्रभावित करने वाले कारक हैं। वृद्धि को प्रभावित करने वाले कारक कौन होते हैं दोस्तों? अनुवांशिकता, आहार, व्यायाम, उपयुक्त सभी। तो कौन होते हैं? उपयुक्त सभी ऑप्शन यहाँ पे सही होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि गोइटर नामक रोग किसके कमी से होता है? गोइटर यानी दोस्तों जिसे आप घेंघा कहा जाता है, तो किसके कारण होता है? आयोडीन के कारण, जिसकी कमी से जो हमारे, जो ये थायराइड ग्रंथि बड़ी होकर फूल जाती है हमारे गर्दन के पास, जिसे गर्दन भी फूलकर मोटी और कॉलर जैसी हुई दिखाई देती है। आयोडीन का मुख्य स्रोत होता है दूध, समुद्री भोजन, आयोडीन युक्त नमक। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि उत्तम स्वास्थ्य के लिए आवश्यक है। उत्तम स्वास्थ्य के लिए क्या आवश्यक है? ऑप्शन है उचित पोषण, नियमित व्यायाम, उचित रहन सहन, उपयुक्त सभी। तो option number D correct answer होगा। उचित पोषण भी जरूरी है, नियमित व्यायाम भी जरूरी है एंड उचित रहन सहन भी जरूरी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, मछली में पाया जाने वाला महत्वपूर्ण पोषक तत्व है। कौन सा पोषक तत्व है दोस्तों? ओमेगा थ्री। मछली में पाया जाने वाला महत्वपूर्ण पोषक तत्व कौन सा है दोस्तों? Omega three fat, fatty acid. Omega three और ओमेगा सिक्स फैटी एसिड दोस्तों, इसमें बादाम, काजू, मूंगफली, सूरजमुखी, सोयाबीन आदि पाया जाता है। मछली भी पाया जाता है। तो मछली में कौन सा पाया जाता है पोषक तत्व? Omega three.
नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों कि प्रत्येक व्यक्ति की संहति का लगभग निन्यानवे परसेंट भाग छह तत्वों कार्बन, ऑक्सीजन, हाइड्रोजन, खाली स्थान है तीन तत्व और आपको बताना है, से बना होता है। तो छह तत्वों से बना होता है हमारा शरीर का निन्यानवे परसेंट भाग, जिनमें से कार्बन, ऑक्सीजन, हाइड्रोजन का नाम इसमें बता दिया है। तीन तत्व और कौन होते हैं इस ऑप्शन में आपको बताना होगा। इसका सही ऑप्शन है नाइट्रोजन, फास्फोरस और कैल्शियम। इस प्रकार छह तत्व कौन कौन से हुए? Carbon, oxygen, hydrogen, nitrogen, phosphorus और कैल्शियम। इन छह तत्वों से हमारा निन्यानवे परसेंट व्यक्ति की संहति का यानी शरीर का बनता है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। I hope कि सभी क्वेश्चंस आपको अच्छे से समझ में आए होंगे दोस्तों। एंड दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए। एंड दोस्तों यदि आप चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे जो भी मैं नया वीडियो अपलोड करूंगी उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।